Hello guys, so welcome back to YouTube channel of TEAMS4WIN. So I hope आप सब काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। सो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज का जो एस्टन विला वर्सेस फुलहम के बीच में जो मैच होने वाला है उसको हम कवर करने जा रहे हैं। सो, ये है प्रीमियर लीग का मैच एंड वीकेंड पर है आज काफ़ी मैचेस। सो एक जो वीडियो रहने वाली है वो है United versus Brighton and Hove Albion की। सो जब मैं डालूँ तब उसको भी ज़रूर देखना। बाकी अभी इस मैच की बात करेंगे एंड काफ़ी अच्छा मैच स्मॉल लीग के लिए एंड ग्रैंड लीग के लिए पर्टिकुलरली हो सकता है। ये काफ़ी कुछ जो प्लेयर्स है वो वापसी करेंगे आज एस्टन विला में भी एंड फुलहम में भी। सो बात करेंगे इनके प्लेयर्स की एंड कौन से आपके लिए स्मॉल लीग के लिए एंड ग्रैंड लीग के लिए कॉम्बिनेशन अच्छे हो सकते हैं वो भी आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। बाकी आपको पता है काफ़ी मैचेस है, देन इन सब की अपडेट्स वगैरह के लिए आप जो Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वहाँ पर सिर्फ अपडेट्स ही नहीं, आपको बास्केटबॉल, क्रिकेट एंड फुटबॉल सभी की जो टीम्स वगैरह है वो भी आपको वहाँ पर मिल जाएगी। सो वो भी आप यूज़ कर सकते हो या फिर अपने रेफरेंस के लिए यूज़ कर सकते हो। सो किसी भी तरीके से ज्वाइन करना, ज्वाइन कर लेना फटाफट से जाके, लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, सो वहाँ से कर देंगे। बाकी अगर आप लिंक से ज्वाइन नहीं कर पाते हो तो आपको सिंपली जाना है telegram में, वहाँ पर जाकर आपको सर्च करना है TEAMS4WIN, जैसा मैं अभी आपको करके दिखा देता हूँ TEAMS4WIN। देन आप TEAMS4WIN सर्च करेंगे, सेकंड नंबर पर आपको जो है चैनल मिल जाएगा। सो यहाँ से जाके आप देख सकते हैं एंड बास्केटबॉल की विनिंग्स वगैरह, फुटबॉल की, क्रिकेट की, आप कुछ भी जाके यहाँ पे आराम से चेकआउट करना, फिर ज्वाइन करना, काफ़ी फ़ायदा होगा आपको। एंड अभी तो आईपीएल भी शुरू होने वाला है, सो काफ़ी गिव अवेज वगैरह भी आपके लिए आने वाले हैं। बाकी अभी बात करते हैं अपने प्रीव्यू की। Then Aston Villa versus Fulham का मैच होने वाला है प्रीमियर लीग का, नौ बजे है इस मैच का हेडलाइन। वेन्यू है विला पार्क बर्मिंघम इंग्लैंड, जो एस्टन विला का होम ग्राउंड है, फुलहम है अवे टीम। सो इधर एक पर्टिकुलर थोड़ा सा एडवांटेज जो एस्टन विला को जा सकता है एंड थोड़ी स्ट्रॉन्ग टीम भी जो है कंपैरिजन करे फुलहम से देन वो है। सो एक अगर ओवरऑल देखें तो एस्टन विला के जीतने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं इस मैच को। उसके बाद इधर से आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो, अगर आपने वहाँ नहीं देखा तो यहाँ से भी आप देख सकते हो। आपको TEAMS4WIN सीधा सर्च मारते हैं, विदाउट एट द रेट कोई कुछ नहीं लगाना है, सिर्फ TEAMS4WIN लिखोगे मिल जाएगा। टेबल स्टैंडिंग्स की बात करते हैं, देन एस्टन विला जो है इलेवंथ पोजीशन पर है एंड जो फुलहम है वो है रेलीगेशन जोन में। सो मैच उनके लिए अभी जीतना जो आगे आगे काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया अगर वो रेलीगेशन जोन से निकलना चाहते हैं तो, अदरवाइज़ फिर वो रेलीगेट होंगे, वो दूसरी लीग में जाएंगे। सो प्रीमियर लीग में खेलने के लिए उनको जो एटीन्थ प्लेस से ऊपर आना होगा। सो वो पूरा ट्राई करेंगे और अच्छा जो मैच है उनकी तरफ से भी देखने को मिल सकता है। लाइक आपको वन साइडेड में भी देखने को ना मिले ये मैच, काफ़ी अच्छी जो टक्कर दे सकते हैं फुलहम भी। उसके बाद एस्टन विला जो एलेवंथ प्लेस पर है, काफ़ी अच्छी जो लाइक एस्टन विला के हालात भी लास्ट सीज़न फुलहम जैसे ही, तो वो एक पॉइंट से रेलीगेशन जोन से बचे थे एंड इस सीज़न में उनका परफॉर्मेंस इतना खा, आ, कुछ मतलब अच्छा रहा है बिल्कुल। इलेवंथ प्लेस एस्टन विला पर है, ट्वेंटी एट मैचेस उन्होंने खेले हैं, बारह इन्होंने किए विन, पाँच रहे हैं ड्रॉ एंड ग्यारह मैचेस जो हारे हैं। उसके बाद गोल देखोगे देन ट्वेंटी एट मैचेस में थर्टी नाइन, सो एक एवरेज अब गोल मान सकते हो एंड तीस गोल जो इन्होंने कंसीड किए।
उसके बाद बात करें फुलम तो एटीन पर है, तीस मैचेस इन्होंने खेले, पाँच विन किए हैं, ग्यारह ड्रॉ एंड चौदह मैचेस ये हारे हैं। एंड अगर गोल देखोगे तो तीस मैचेस में ट्वेंटी थ्री सो इतना कुछ खास नहीं है आ, कम ही मानोगे। बाकी उसके बाद आते हैं थर्टी एट जो इन्होंने गोल कंसीड किए। सो डिफेंस एंड अटैक में उतना कुछ खास परफॉर्मेंस दोनों एस्पेक्ट्स में फुलम का रहा नहीं है। सो एस्टन विला की तरफ से उम्मीद कर सकते हो एक से दो गोल की आप जो उनके स्ट्राइकर स्कोर कर सकते हैं। उसके बाद प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन एस्टन विला की तरफ से मार्टिनेज गोल कीपिंग कर सकते हैं, कौन सा एजरी कौन सा कैश मिंक्स एंड टारगेट जो रह सकते हैं। फोर मैन डिफेंस उसके बाद लुइस मैगिन जो आपको मिल सकते हैं वापस से। Defensive midfield Traore Sanson and Grealish जो मिल सकते हैं आज के लिए, like attacking midfield and winger वगैरह में। उसके बाद वोटकिंस आते हैं जो जिनके मेन स्ट्राइकर है, जिसमें टॉप थ्री स्कोरर्स में आते हैं। वोटकिंस दस गोल तीन असिस्ट के साथ में, ग्रिलिश आते हैं छः गोल दस असिस्ट के साथ में। उसके बाद गाजी आते हैं अगर खेलते हैं तो छः गोल के साथ में। सो ये कुछ इनका प्लेयर्स है जिसमें ग्रिलिश काफ़ी चांसेस क्रिएट करते हैं एंड लगभग जो है सबसे ज़्यादा चांसेस की पासेस करने में वो इस सीज़न में सेकंड या थर्ड नंबर पर है आई थिंक सो काफ़ी ज़्यादा ही चांसेस क्रिएट कर देते हैं एंड असिस्ट के चांसेस भी फिर इनके बन जाते हैं। सो आपकी टीम में एक मस्ट पिक प्लेयर बनते हैं। उसके बाद आते हैं वोटकिंस जो टीम के मेन स्ट्राइकर है, सो एक मस्ट पिक आपके लिए बन गए। उसके बाद एटलीस्ट तीन डिफेंडर जो मैं सजेस्ट करूँगा एस्टन विला की तरफ से लेने में, तीन आप किसी को भी ले सकते हो। तो तीन और दो पाँच प्लेयर्स आपके लिए इधर से ही कंफर्म हो गए हैं। बाकी दो भी आपके लिए डिसाइड करेंगे। लाइक रिस्की पिक्स में जाना चाहो देन सेंसन ट्रायोरे लुइस आपके लिए बनते हैं। सेफ में जाना चाहो देन मैगिन या फिर एक एक्स्ट्रा डिफेंडर आपके लिए बन सकता है। सो, इस ऐसे टीम फॉर्मेशन कर सकते हो। बाकी आउट प्लेयर्स इनके कोई है नहीं। डाउटफुल में ग्रिलिश होज एंड वेस्ले आते हैं। फुलम की तरफ से एरियोला गोल कीपिंग कर सकते हैं, टेट एंडरसन अडाराबायो एना जो आपको मिल सकता है डिफेंस में। उसके बाद Cavaleiro Lemina Reid Lookman and Loftus Cheek like ये चारों मिडफील्ड में दिख सकते हैं। Loftus Cheek attacking midfield and उसके बाद आता है जोश माजा सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन पर खेलेंगे। एंड उसके बाद टॉप थ्री स्कोरर्स आप करंट सीजन के देखोगे then रीड आते हैं पाँच गोल के साथ में, जो वो खेल भी सकते हैं या फिर नहीं भी खेल सकते, लाइक डाउटफुल में है। बाकी उसके बाद आते हैं ल्यूकमैन चार गोल चार असिस्ट, कैवेलियरो तीन गोल एंड सो ये दो सेफ प्लेयर्स आपके लिए हो सकते हैं, like Lookman and Cavaleiro penalties and free kicks वाले दोनों प्लेयर्स हैं। रीड अगर खेलते हैं देन ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज आप दूसरे रीड को ट्राई कर सकते हो जो काफ़ी अच्छे जो है टैकल वगैरह के पॉइंट आपको या पासिंग के पॉइंट जो प्रोवाइड कर देते हैं। अदरवाइज फिर आप इनकी जगह पर या फिर डिफेंस में से ट्राई कर सकते हो एंडरसन जो अभी रिसेंटली काफ़ी अच्छे पॉइंट्स दे रहे हैं, या फिर अडारा बाई या एना में से कोई एक। सो ये आप कर सकते हो अगर करना चाहो तो। उसके बाद आउट प्लेयर्स में रोडक मोसन है एंड डाउटफुल में Reid and Onomah. Set piece takers Villa की तरफ से वोटकिंस जो पेनल्टीज ले सकते हैं, ग्रिलिश अगर वापस आ गए देन फ्री किक्स। उसके बाद कैवेलियरो फुलम की तरफ से पेनल्टी लेते हैं एंड ल्यूकमैन जो है फ्री किक्स वगैरह लेते हैं। रिसेंट फॉर्म देखेंगे एस्टन विला के पिछले पाँच में से दो हारे हैं, रिसेंटली भी टोटनहम के अगेंस्ट में हार कर आए हैं, एक हारे थे शेफील्ड उसके बीच में रहे ड्रॉ एंड एक मैच जो ये जीते हैं लीड्स के अगेंस्ट में।
सो वहीं पर अगर ऐसी कुछ फॉर्म है फुलम की भी, जो वो तीन मैचेस हारे हैं one nil three nil and two one से, उसके अलावा वन नील से लिवरपूल के अगेंस्ट में जीते थे एंड लाइक एक रहा है ड्रॉ। सो दोनों टीम्स की फॉर्म इतनी कुछ खास नहीं चल रही है but Aston Villa is probably better team against Fulham. बाकी ओवरऑल हेड टू हेड में उन्नीस मैचेस हुए हैं दोनों टीम्स के बीच में आज तक। छः विला ने जीते, चार draw and no Fulham. So overall head to head में फुलम थोड़ी आगे निकल जाती है, बट ये है पुराने मैचेस, लाइक इस सीज़न का जो मैच हुआ है इनका वो है ये वाला जिसमें एस्टन विला ने फुलहम को थ्री नील से हराया था। सो वही मैं बात कर रहा हूँ कि एस्टन विला इस सीज़न में काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं। सो अगर आप ये इग्नोर मारते हैं देन ज़्यादा अच्छा होगा। लाइक इनके बेसिस पर अगर आप नहीं बनाएँगे, लाइक फुलम नौ बार जीते हैं तो मैं फुलम के फेवर में टीम बनाता हूँ, देन ऐसा अगर ना करें तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि जो है मैच एस्टन विला के होम ग्राउंड में भी है एंड इस सीज़न जो है एस्टन विला बेटर टीम रही है फुलम से। उसके बाद अगर बात करें एस्टन विला के होम ग्राउंड पर, देन यहाँ पर थोड़ा वो आगे निकल जाते हैं दो मैचेस से, चार एस्टन विला, दो ड्रॉ एंड दो फुलम, आठ ओवरऑल में से। एंड अगर रिसेंट हेड टू हेड मैचेस देखते हो देन पिछले पाँच में तीन जीते फुलम ने, दो जीते एस्टन विला ने। बट अगर हम रिसेंट जो मैचेस देखें, अभी का जो सबसे रिसेंट मैच है वो है इनका सितंबर में जब हुआ था, जब प्रीमियर लीग स्टार्ट हुई थी उस टाइम पर जो थ्री नील से एस्टन विला जीती थी फुलम से। सो काफ़ी एक सही रहा था एंड ये मैच भी एस्टन विला के फेवर में जा सकता है। बाकी की प्लेयर्स आपको बताई दिए थे, safe captain vice captain options आपके पास हो सकते हैं। वोटकिंस, ग्रिलिश एंड मैगिन, एक मैगिन या ट्रायोरे एक रिस्की एक ग्रैंड लीग के लिए मैं बोलूँगा इन दोनों प्लेयर्स को, सेंसन, ट्रायोरे एंड मैगिन को। सो uh, ये तीन ग्रैंड लीग या फिर एक रिस्की वाइस कैप्टन आप ट्राई कर सकते हो। इनमें से बाकी कैप्टन मैं वोटकिंस या ग्रिलिश में से किसी एक को सजेस्ट करूँगा। अगर आप थोड़ा सा और रिस्क लेना चाहते हो देन या तो आप एस्टन विला के जो है डिफेंडर्स में से किसी एक को वाइस कैप्टन बना सकते हो, या फिर आप इधर से लाइक ल्यूकमैन या कैवेलियरो को ट्राई कर सकते हो आपकी टीम में वाइस कैप्टन। बट ये दोनों जो फुलम की तरफ से वाइस कैप्टन नहीं मैं सजेस्ट करूँगा, अगर आप छः से ग्यारह मेंबर लीग खेल रहे हैं देन उस केस में बनाएं। उसमें लाइक ऐसे वाइस कैप्टन सबसे आप हटके हो सकते हैं, देन उस केस में आप फर्स्ट आते हैं तो काफ़ी अच्छा आपको प्राइज़ मनी भी मिलता है। सो एक उस केस में हो सकता है। बाकी अगर दो से तीन सिर्फ आप टीम बना रहे हो देन उसमें नहीं बनाओ तो सही रहेगा। ग्रिलिश वॉटकिंस उस केस में आप ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी चलते हैं अपनी टीम के ऊपर, फुल टीम जो है मैं आपको अपनी दिखा देता हूँ एक बार। सो ये है चार जो मैंने डिफेंडर पिक किए हुए एस्टन विला के, मिंग्स, टारगेट, कैश एंड कौनसा लगायो। सो इनको बाकी उसके बाद एरियोला लिए हैं गोल कीपिंग में। आ, बात करते हैं अभी ग्रिलिश, मैगिन एंड वॉटकिंस, जो मेरे लाइक ग्रिलिश वॉटकिंस दो मेरे मस्ट पिक प्लेयर्स थे। उसके बाद मैगिन या ट्रायोर में किसी एक को पिक करना, सो उस केस में मैं गया हूँ मैगिन के साथ में। एंड देन आते कैवेलियर और लुकमैन जो दो मेरे फुलम की तरफ से अच्छे पिक थे। उसके बाद है एक अडारा बायो, जस्टिन या फिर ओला ईना, या फिर एक मिडफील्ड में से ऑप्शन बनते हैं रीड, सो वो आप ट्राई कर सकते हो। ये दोनों ये एक जगह पर आपके लिए है चांस, सिर्फ एक यही रिस्क है इस टीम में, अदरवाइज ये फुल एक सेफ टीम आप बोल सकते हो दो से तीन मेंबर के लिए। बाकी अगर आप रिस्क लेना चाहो इस टीम में देन आपके लिए रिस्क मैं बता देता हूँ कौन से प्लेयर्स पर आप ले सकते हो।
आप लाइक जोश माजा के ऊपर रिस्क ले सकते हो, क्रेडिट भी आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे। लाइक आप अडारा बायो की जगह पर जोश माजा पिक कर सकते हो अगर रिस्क लेना चाहो, सबसे अलग हटके जाना चाहो इस केस में, या फिर लेमिना खेलने वाले हैं, लॉफ्टस चीक खेलने वाले हैं, रेड खेलने वाले, तीनों ही काफ़ी सही पिक्स बन सकते हैं। अगर सेफ है थोड़ा सा रीड को पिक कर सकते हो, लेमिना को पिक कर सकते हो। अगर बिल्कुल ही रिस्की जाना चाहते हो लोफ्टस चीक एक अच्छे ऑप्शन बनते हैं। एंड लोफ्टस चीक तो ग्रैंड लीग के लिए भी काफ़ी अच्छे पिक बनते हैं, सो इनको भी ट्राई कर सकते हो आप ग्रैंड लीग में। बाकी सेफ के लिए तो फिर डिफेंडर्स में से ज़्यादा सही रहेगा अगर आप पिक करो तो। ये तीनों डिफेंडर्स में से एक को भी ले सकते हो, तीनों ही काफ़ी अच्छे हैं। लाइक एंडरसन अभी रिसेंटली काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, अडारा बायो एना जो है हाँ लाइक कंसिस्टेंटली आपको 20 से 25 पॉइंट देते हुए आ रहे हैं। सो वो है केस। बाकी ये है मेरी टीम एंड कैप्टन जो है मैंने वोटकिंस को किया है, वाइस कैप्टन किया है ग्रिलिश को, जैसे मैं आपको पहले भी बता रहा था। वाइस कैप्टन के लिए अगर रिस्क लेना चाहो देन ल्यूकमैन कैवेलियर को ट्राई कर सकते हो, या फिर डिफेंडर में किसी एक के साथ जा सकते हो। एंड और थोड़ा अगर जनता के साथ जाना चाहो then captain vice captain interchange कर सकते हो। अदरवाइज़ ये भी काफ़ी सही है क्योंकि वोटकिंस की गोल मारने के चांसेस ज़्यादा है एंड ग्रिलिश असिस्ट कर सकते हो। सो उसी के ऊपर मैंने captain Watkins vice captain Grealish को बनाया हुआ है। बाकी ये थी मेरी टीम एंड ये जो है फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आएगी Telegram Channel के ऊपर, क्योंकि आपको पता है लाइनअप में कुछ ना कुछ चेंजेस हो सकते हैं। सो अगर होते हैं देन फाइनल टीम आएगी Telegram Channel पर ही, सो जाके ज्वाइन कर लेना। एंड अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आया हो देन वीडियो को लाइक कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में बताना आपको वीडियो कैसा लगा। एंड अगर आपने यूट्यूब चैनल पर नए हो, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन भी दबा लेना ताकि आप कोई भी जो मैच की वीडियो मिस ना करो। एंड आपके लिए एक स्पेशल वीडियो आज आने वाली है, सो लाइक काफ़ी अच्छे टॉपिक पर जिसका आप सबको भी इंतज़ार था, काफ़ी कमेंट सेक्शन में भी लोगों ने बोला था। सो आज वो वीडियो आ जाएगी, सो वो भी ज़रूर देखना। एंड बट उसके लिए आपको नोटिफिकेशन बेल प्रेस करनी होगी ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। So and all the best for this match guys, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।